सो गाइस, आज की वीडियो में बात करूंगा ahuja का फुल पावरफुल सेटअप के बारे में, जो कि ये सेटअप आपका 4 dual bass के साथ और 4 टॉप के साथ ये रेडी होने वाला है और साथ में एम्पलीफायर भी होगा और मिक्सर जनरेटर, ये सारा कुछ सामान होने वाला है इस सेटअप के अंदर। और ये सेटअप थोड़ा सा कॉस्टली होगा, मतलब महंगा ये सेटअप होगा, क्योंकि ये ahuja का फुल पावरफुल सेटअप बन रहा है इसीलिए। और ahuja का थोड़ा सा price कॉस्टली होता है और ज़्यादा इक्विपमेंट लेंगे तो इसमें आपको ज़्यादा price पड़ेगा ही पड़ेगा। तो मैं सारा कुछ इस वीडियो में डिटेल के साथ बताने वाला हूं, तो आप लोग इस लास्ट तक जो देखेगा, आपका किसी प्रकार कोई भी सवाल है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसके हिसाब से जरूर वीडियो बनाऊंगा और मैं हमेशा वीडियो भी बनाता हूं। तो चले इस वीडियो तुरंत शुरू करते हैं। तो चले सबसे बात करूंगा सेटअप के अंदर जो टॉप यूज होने वाला है, ये ahuja का न्यू, बिल्कुल न्यू टॉप होगा, जो कि इसका मॉडल नंबर SPX 1510, जो कि आप लोग इस टॉप को जानते होंगे। और ये टॉप आपका RMS पर 1300 में आने वाला टॉप होता है और परंपरा आपका 2600 होता है, क्योंकि इसके अंदर आपका दो 15 इंच स्पीकर लगे होते हैं, वो भी हाई चौड़ाई वाला। और वॉइस कॉल इसमें आपको 4 इंच भी देखने मिल जाएगा दोनों स्पीकरों का। और इस टॉप की इंपेडेंस आपका 8 ओम में देखने मिल जाएगा, जो कि काफी बढ़िया है टॉप, और आप लोग इस टॉप का यूज कर सकते हैं। और इस टॉप की फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स की बात करूँ, इसमें आपको 45 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक देखने मिल जाएगा, मतलब 1000 हर्ट्ज तक देखने मिलेगा। और इसका बात करूँगा price, जी हाँ, price कितना पड़ेगा, जो कि न्यू टॉप है इसका price भी थोड़ा सा ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। तो कितना, तो देखिए इसका price अप्रोक्स आपको देखने मिलेगा 40 से लेकर 45,000 के बीच में देखने को मिल जाएगा, ये अप्रोक्स price ही रहेगा। तो इन्हीं के रेंज में मिल जाते हैं टॉप, तो आप लोग देख लीजिएगा। और ये आपका न्यू टॉप है, थोड़ा सा price अप डाउन हो सकता है, मैं आपको अप्रोक्स price बता रहा हूँ, ये फिक्स price नहीं है, लेकिन इतने अंदर मिल जाएगा। और चले अब बात करूंगा ahuja का सबसे पावरफुल बेस। तो देखिए बेस आपको देखने मिलता है और ये बेस आपका ahuja का SWX 2600 इसका मॉडल नंबर है और ahuja का सबसे पावरफुल ये बेस माना जाता है और हैवी। और इसका बात करूंगा पावर, तो देखिए इसका RMS पर आपका 26 वोल्टेज और इसका परम पर आपका 52 वोल्टेज देखने को मिल जाएगा, तो काफी बढ़िया है, जो कि इसमें आपको वाइब्रेशन और पंच अच्छा खासा सुनने को मिल जाएगा। इसके अंदर दो 8 इंच स्पीकर लगे होते हैं और स्पीकर की वॉइस के लिए इसमें आपको 5 इंच में देखने को मिल जाएगा, जो कि काफी अच्छी है। और इसमें आपको वाइब्रेशन और पंच बहुत ही अच्छा आपको सुनने को मिल जाएगा। तो आप लोग इस बेस को यूज कर सकते हैं अपने सेटअप के लिए। और इसका वेट इसमें आपको 105 किलो वेट देखने को मिल जाएगा। चलिए अब बात करूंगा इस बेस की price कितना पड़ेगा, जो कि अभी के price कितना आपको देखने को मिलेगा, अभी 2023 भी आने वाला है। तो देखिए मैं आपको अप्रोक्स price बताने वाला हूं। तो इसका अप्रोक्स price आपका 60 से लेकर 65,000 के बीच में मिल जाएगा। हो सकता है इसमें आपको थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी लगे, लेकिन इन्हीं के अंदर आपको ये बेस मिल जाएगा। तो आप लोग टोटल 4 पीस बेस ले सकते हैं और टॉप भी आप लोग 4 पीस ही ले लीजिएगा। और चले अब बात करूंगा एम्पलीफायर। तो देखिए एम्पलीफायर मैं लिया हूँ जो कि ahuja का LXA 6000, जी हाँ, इस एम्पलीफायर के लिया हूँ जो कि टॉप के लिए। और इस एम्पलीफायर की पावर आउटपुट की बात करूँ 8 ओम 4 ओम 2 में, तो देखिए ये एम्पलीफायर आपका 8 ओम में आपका 1300 पर चैनल प्रोवाइड करेगा 4 में इसमें आपको देखने को मिलेगा जो कि 2000 वोल्टेज पर चैनल और 2 में इसमें आपको 3000 वोल्टेज RMS power के साथ देखने को मिल जाएगा दोनों चैनल में। तो इसी प्रकार एम्पलीफायर आउटपुट प्रोवाइड करता है और इसका डायमीटर आपको ओनली 400 देखने को मिलेगा। और जगह जितना भी एम्पलीफायर है छोटा या बड़ा, मतलब सभी में इसमें आपको 400 दिनों मिलेगा। मतलब जितना भी डुअल चैनल एम्पलीफायर है, पावर एम्पलीफायर है, इसमें आपको 400 दिनों मिलेगा। और इस एम्पलीफायर की वेट आप लोग देख सकते हैं जो कि आपका 39 का जो वेट देखने को मिल जाता है। चलिए अब बात करूंगा इस एम्पलीफायर की price कितना आपको पड़ने वाला है आप सभी के एरिया में। तो देखिए इसका अप्रोक्स price आपको देखने को मिलेगा जो कि 55,000 से लेकर 60,000, जी हाँ इन्हीं के अंदर आपको मिल जाएगा एम्पलीफायर। हो सकता है आपके एरिया में इससे ज़्यादा या इससे कम मिले, लेकिन इन्हीं के रेंज में आपको मिल जाएगा। तो आप लोग इस एम्पलीफायर को ले सकते हैं। चार टॉप के लिए मैं आपको आगे चलिए कनेक्शन भी बताने वाला हूँ किस तरह आप लोग कनेक्शन कर सकते हैं चार टॉप को। तो चले आगे बात करूंगा बेस के लिए। तो देखिए बेस के लिए मैं एम्पलीफायर लिया हूँ जो कि ahuja का LXA 7600, जी हाँ इस एम्पलीफायर के लिया हूँ जो कि एम्पलीफायर इन दो मतलब dual bass को आराम से चला सकता है। हालांकि आपको टोटल दो एम्पलीफायर लेना पड़ेगा इन चार बेस को चलाने के लिए। मैं आपको आगे कनेक्शन भी बताने वाला हूँ। उससे पहले इस एम्पलीफायर की आउटपुट आप सबको बता देता हूँ। तो देखिए ये एम्पलीफायर आपका 8 ओम में 1600 पर चैनल आउटपुट प्रोवाइड करता है। 4 ओम में इसमें आपको 2600 देखने को मिलेगा दोनों चैनल में। और 2 की बात करूँ इसमें आपको 3800 देखने को मिल जाएगा। और डैम्पटर इसमें आपको ओनली 400 देखने को मिलेगा। ahuja का जितना भी पावरफुल एम्पलीफायर है सभी में इसमें आपको 400 देखने को मिलेगा, इससे ज़्यादा ahuja ने डैम्पटर नहीं दिया है तो ठीक है, लेकिन चल जाएगा, अच्छा खासा बजता भी है। तो आप लोग इस एम्पलीफायर को ले सकते हैं। और इसका अप्रोक्स price की बात करूँ ये आपको मिलेगा जो कि अप्रोक्स 70,000 से लेकर 75,000 के बीच में देखने को मिल सकते हैं इस एम्पलीफायर की price. इसका थोड़ा सा price ज़्यादा है इसलिए इतनी रेंज में आपको देखने को मिल जाएगा। थोड़ा सा आप लोग देख लीजिए अपने एरिया में कितना price चल रहा है इस सब का। और चले अब बात करूंगा इस सेटअप को चलाने के लिए मैंने एक मिक्सर को लिया हूँ जो कि ये वाला, जो कि ADJ 300 इसका मॉडल नंबर है। और ये मिक्सर काफ़ी अच्छा है डीजे के लिए। और ये आपका 3 चैनल का डीजे मिक्सर है, तो आप इस मिक्सर को ले सकते हैं। और चले इसका अप्रोक्स price आप सभी को बता देता हूँ कितना आपको पड़ने वाला है आप सभी के एरिया में। तो देखिए इसका अप्रोक्स price आपको लगभग 8,000 से लेकर 10,000 के बीच में देखने को मिल जाएगा। हो सकता है आपके एरिया में इससे ज़्यादा या इससे कम मिले, लेकिन इन्हीं के रेंज में मिल जाता है। लगभग देखा जाए तो 8,000 प्लस ही देखने को मिल जाएगा, तो आप इसे ले सकते हैं। और चले अब बात करूंगा देखें इस सेटअप को चलाने के लिए अप्रोक्स आपका 30 kV लगने वाला है इस सेटअप को चलाने के लिए। तो आप 30 kV का एक डीजी सेट ले सकते हैं। और इसका अप्रोक्स price देखा जाए अगर अच्छा ब्रांड लेने जाएंगे तो 3 लाख प्लस जाएगा, या फिर आपका 2,50,000 में भी आपका हो सकता है, या फिर आपका 2,10,000 में आपका हो सकता है। ये अलग अलग ब्रांड के ऊपर निर्भर करता है। तो आप इसी मतलब रेंज के हिसाब से ले लीजिएगा 30 kV का, ये आराम से ये पूरा सेटअप को चला सकता है। चलिए अब बात करूंगा चार मतलब dual bass और चार टॉप को आप लोग किस तरह कनेक्शन करेंगे एम्पलीफायर के साथ, चलिए आप सबको भी बताता हूँ। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं जो कि चार टॉप, तो चार टॉप जैसे मैं आपको बताऊं जो कि LX 6000, देखिए ये एम्पलीफायर आपका 3000 वोल्टेज प्रोवाइड करता है जो कि 2 में, और आपका एक एक टॉप बनता है जो कि 1300 वोल्टेज वो भी 4 में। अगर दोनों को करेंगे आपस में पैरेलल तो ये आपका बनता है जो कि 2600 वोल्टेज वो भी 2 में, दोनों टॉप इसी प्रकार बनेगा।
और ये आपको कनेक्शन किस तरह करना है, देखिए एक चैनल में आप लोग दो टॉप लगा लीजिए और दूसरा चैनल में भी आप लोग दो टॉप लगा लीजिए। इसी प्रकार से ये आराम से चल जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। और चलिए बात करूंगा दो dual bass. तो देखिए इसके लिए जो कि मैं आपको बताएं जो कि ahuja का LX76 amplifier, तो देखिए ये एम्पलीफायर आराम से चला सकता है इन दो बेस को। तो सबसे पहले बात करूंगा, देखिए एक चैनल में आप लोग एक बेस लगा लीजिए और दूसरा चैनल में दूसरा बेस लगा लीजिए, क्योंकि ये एम्पलीफायर आपका दे रहा है जो कि 4 में आपका 26 वोल्टेज और आपका एक बेस बनता है जो कि 26 वोल्टेज, तो आराम से चला लेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। तो इसी प्रकार आप लोग दो एम्पलीफायर ले लीजिएगा और दो एम्पलीफायर में आपका दो दो बेस रन हो जाएगा, ये आराम से चल जाएगा। चलिए अब बात करूंगा इस सेटअप को मतलब टोटल price कितना आएगा अगर आप लोग खरीदना चाहेंगे। तो देखिए इसका कॉस्टली price आएगा, मैं आपको जैसे पहले ही बोल चुका हूँ, इसका थोड़ा सा ज़्यादा price देखने को मिलेगा आप सभी के एरिया में और आपका price भी ज़्यादा होगा। तो लगभग ये आपका 8 लाख प्लस जाएगा। जी हाँ, 8 लाख प्लस ये पूरा सेटअप रेडी होने वाला है। तो अप्रोक्स मान सकता है जो कि बहुत ही ज़्यादा price देखने को मिलता है। अगर इसी जगह दूसरा ब्रांड को लेने जाएंगे तो अच्छा खासा आपको सेटअप बन सकता है, लेकिन ahuja का थोड़ा सा कॉस्टली आता है। तो अगर आपके पास बजट है तो आप इस तरह एक पावरफुल सेटअप बना सकते हैं, लेकिन बजेगा गजब, तो आप इस तरह बना सकते हैं। तो चलिए फाइनली इस वीडियो में ये था, और वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। आपका किसी प्रकार कोई भी सुझाव है तो वो भी कमेंट कर सकते हैं।